मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स ने मुझे मैसेज करके बोला, डायरेक्ट मैसेज मतलब डीएम करके बोला कि आप हमारे साथ वेट लॉस की ना कोई रेसिपी शेयर कीजिए जिससे हमें वेट लॉस करने में हेल्प मिले। तो आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ ना, वो बहुत हेल्दी रेसिपी है जिससे डेफिनेटली आपका वेट लॉस होगा ही होगा। वो रेसिपी है mushroom की। एक्चुअली जो mushroom है ना, हमारे लिए बहुत अच्छी है। mushroom में विटामिन ए, बी ट्वेल्व होता है जो हमारे हार्ट के लिए अच्छा है, हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है, हमारे मेटाबॉलिज्म को ठीक रखता है। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आपको अच्छी भी लगेगी और इसे बनाना भी बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसानी से ये बन जाती है, कोई टाइम नहीं लगता। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें इकट्ठी कर ली हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। क्योंकि जो mushroom है उसमें बहुत कम कैलोरीज होती हैं जो आपके वेट लॉस में हेल्प करती हैं। फिर रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है आधा चम्मच देसी घी। आप सरसों का ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। इसमें मैंने डाल दी है mushroom. mushroom को ना मैंने अच्छे ढंग से धो के साफ़ करके काट लिया है। इसको डाल के हमने इसे क्या करना है, थोड़ा स्टर फ्राई करना है, क्योंकि mushroom का आप कच्चे ढंग से तो उपयोग नहीं कर सकते, इसे ऐसे नहीं खा सकते। या तो आप इसे बेक कर लीजिएगा किसी चीज़ में, है ना, फिर खा सकते हो। मतलब बेटर ऑप्शन है कि आप इसे हल्का सा कुक कर लीजिए, स्टर फ्राई कीजिए, इससे बढ़िया भी लगेगा टेस्ट, इसका खाने में भी अच्छा लगेगा, ठीक है। इसको हल्का सा हमने स्टर फ्राई कर लेना है अच्छे ढंग से। गैस को कर देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पे और इसे थोड़ी देर के लिए ना पकने देते हैं, तीन से चार मिनट के लिए। एक्चुअली क्या होता है, जब आप अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हो ना, वो हमें बहुत ही अप्रिशिएट करते हैं, हमें बहुत अप्रिसिएशन मिलती है उनसे। ये देखिए mushroom को तीन से चार मिनट हो गए हैं कुक करने में। तो अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। नमक डाल के इसे एक मिनट के लिए और हल्का सा फ्राई कर लेंगे। बस, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, इसे ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, आपके वेट लॉस में बहुत हेल्प करेगी। बस अब क्या करना है, हमने इसे निकाल देना है किसी प्लेट में। इसे आप जब मर्ज़ी खाइए, चाहे नाश्ते के समय खाइए, चाहे दोपहर को खाइए, रात को खाइए, किसी भी समय इसका यूज़ आप कर सकते हो। वैसे इस ढंग से आप सारी mushroom प्लेट में निकाल देंगे। अब उसी कढ़ाई में आधा चम्मच और लेंगे घी। पहले भी मैंने आधा चम्मच डाला, अब आधा चम्मच और डाल रही हूँ। इसमें हमने क्या करना है, मैं तीनों तरह की शिमला मिर्च ले रही हूँ। यहाँ पे मैंने ली है येलो वाली, ग्रीन वाली और साथ ही रेड। आपको पता है ये शिमला मिर्च भी हमारे लिए बहुत अच्छी होती हैं, ये भी वेट लॉस में बहुत ही हेल्प करती हैं। अब इनको चाहे जिस मर्जी शेप में काट दीजिए, चाहे आप लंबा पतला काट लीजिए। यहाँ पे मैंने इसके छोटे छोटे पीसेस किए हैं, आप किसी भी ढंग से इसे काट सकते हो जैसे आपको अच्छा लगे। इसे भी हमने अपने स्टर फ्राई करना है एक से दो मिनट के लिए, ताकि ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। बस जी, इसका क्रंचीपन ख़त्म नहीं होना चाहिए, इसमें थोड़ा क्रंचीपन रहना ही चाहिए। थोड़े से डाल देते हैं इसमें बारीक कटे प्याज। प्याज हम बाद में डालेंगे क्योंकि प्याज जल्दी हो जाते हैं इसमें फ्राई, तो शिमला मिर्च को थोड़ा सा टाइम लगता है। अब तीनों को ना हमने एक मिनट के लिए थोड़ा और स्टर फ्राई कर लेना है। अब क्या करना है हमने, जो हमने mushroom अलग निकाली थी ना, वो इसमें डाल देंगे कढ़ाई में।
शिमला मिर्च के साथ ही। इसे भी डाल के हमने अब तीनों चीज़ों को अच्छे ढंग से हमने मिक्स कर लेना है और सिर्फ एक मिनट के लिए और पकाना है। इसे हमने रख देना है कवर करके ताकि ये स्टीम में अच्छे ढंग से कुक हो जाए। अब एक से दो मिनट हो चुके हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना। अब इसमें थोड़ा सा टेस्ट के लिए डाल देते हैं नमक, तो मैंने शिमला मिर्च में पहले डाला था। अब थोड़ी सी डाल देते हैं काली मिर्च। अगर आप इसमें थोड़ा टेस्ट और लाना चाहते हैं तो आप हल्की सी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो, पर मैं प्रेफर करूँगी कि आप काली मिर्च ज़रूर डालें इसमें लाल मिर्च की बजाय। बस जी इसे अच्छे ढंग से हिला के ना अब हमने क्या करना है, इसको थोड़ी देर ठंडा होने देना है। तो ये आपका बढ़िया सा वेट लॉस की रेसिपी बन गई है। आप अगर मसालों को डालना चाहते हैं डाल सकते हैं, पर उसका इतना फ़ायदा नहीं होगा। तो कोशिश कीजिए बिना मसाले के आप इसे अगर इतना टेस्टी बना सकते हैं तो एज ए सैलेड ये बन जाएगा और आपको लगेगा भी टेस्टी और आपके वेट लॉस में भी आपकी बहुत हेल्प करेगा। तो ऐसी और रेसिपीज़ के लिए मेरी वीडियोस को देखना मत भूलिएगा और लाइक और कमेंट करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा।